Hello everyone, welcome back to my channel. जैसा कि आप देख सकते हैं, आज हम लोग बात कर रहे हैं बुक्स के बारे में, क्योंकि हमारी ऑनलाइन क्लास में जब हम लोगों ने लाइव किया था तो वहाँ स्टूडेंट्स ने कुछ बुक्स का सजेशंस मांगे थे। तो मैं यहाँ आपको बता देती हूँ कि आपको अगर हेल्थ वाला पोर्शन पढ़ना है तो उसके लिए आप कौन-कौन सी बुक्स परचेज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको एक्सटेंशन एजुकेशन की एक बुक का हम आपको एक रिव्यू दे देंगे कि आप कौन सी पढ़ सकते हैं। फिलहाल आप जैसे कि देख सकते हैं कि मानव शरीर क्रिया विज्ञान जो कि आपका हेल्थ से रिलेटेड होता है, इसमें आपकी सारी चीज़ें कवर होती हैं, जैसे कि आपके टिश्यूज़ हैं, सेल्स हैं, आपका कंकाल तंत्र, पेशी तंत्र, पाचन तंत्र, जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको टीजीटी के लिए प्रिपेयर करनी है वो सभी इसमें होती हैं। और साथ में ही जो आपके कुछ क्वेश्चंस जो बेसिक से आते हैं आप के गृह स्वास्थ्य से रिलेटेड, जिसमें आपकी कैसे स्वच्छता करनी है, सारा ये आपकी जो खाद्य पदार्थ का संग्रह कैसे करना है, पर्यावरणीय प्रदूषण, ये सारे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो इस पर्टिकुलर बुक में आपके कंप्लीट हो जाते हैं। तो आप इस बुक को फॉर श्योर परचेज कर सकते हैं। इसमें आपको विवाह के प्रकार, बाल विवाह और ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल जाएंगे और आपको यहाँ पर आपको इसके मिल जाएंगे बाल कल्याण से रिलेटेड के, मतलब आपकी जो भी बेसिक जो कॉन्सेप्ट्स हैं टीजीटी के वो सभी आपके इसमें क्लियर हो जाएंगे। मैं मोस्टली जो इम्पोर्टेंट आपका है वो है आपका ये वाला पोर्शन जो आपका इसमें बहुत अच्छी तरीके से समझाया हुआ है। ये जो बुक है मेरे पास मेरे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से है, इंटरमीडिएट की होम साइंस की। मैंने पहले भी आपको वीडियोस में बताया है कि कोई भी बुक मिले वो आप परचेज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये है हमारी चित्रा प्रकाशन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, ये है आपका मेरठ का प्रकाशन जो I think 2010 या 11 का प्रकाशन होगा। आ, वो जो पेजेस हैं वो एक्चुअली यहाँ पर पेस्ट हो रखे हैं, तो मैं आपको इसकी डेट तो नहीं, ये I think यहाँ होगा, नहीं यहाँ कहीं मेरे को नहीं दिख रहा है, बट हाँ प्रकाशन देख सकते हैं आप, पर्टिकुलर प्रकाशन खरीद सकते हैं तो बहुत अच्छा है। आप ये पर्टिकुलर प्रकाशन खरीद लीजिए, इसमें काफ़ी अच्छी तरीके से सारे ही पॉइंट्स को डिस्कस किया हुआ है और इसमें आपके सारी ही चीज़ें, जैसे कि आपका ये देखिए यहाँ पर इन्होंने बताया है कि फर्स्ट चैप्टर में आपको क्या-क्या मिलेगा, सेकंड चैप्टर में आपको क्या-क्या मिलेगा, ये सारी ही चीज़ें इन्होंने यहाँ बखूबी अच्छी तरीके से बताई हुई हैं कि आपके तंत्रिका तंत्र में कौन-कौन सी चीज़ों को इन्होंने डिस्क्राइब किया है, सारी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने दी हुई हैं। और साथ में ये जो इंडेक्स है, विषय सूची है, यहाँ पर भी इन्होंने बता दिया है, तो आप देख सकते हैं, आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। मैं इसके आपको एक दो चैप्टर्स दिखा देती हूँ रैंडमली। देखिए, विद पिक्चराइजेशन टर्म्स को इंग्लिश में देते हुए, हिंदी में देते हुए बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। थोड़ी सी मुझे हिंदी इसकी डिफ़िकल्ट लगती है, बट इनमें से पेपर अच्छी तरीके से आ जाता है, तो आप ज़रूर हाँ इनको इस बुक को परचेज़ कर सकते हैं। मेरी मोस्टली बुक्स आपको रंग बिरंगी देखने को मिलेंगी, क्योंकि जब भी मैं पढ़ती हूँ तो मैं इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को हाईलाइट कर लेती हूँ। देखिए यहाँ पर न्यूट्रिटिव एलिमेंट्स जो हैं उनके बारे में भी बहुत अच्छे तरीके से दिया हुआ है। तो आप कोई भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की, इलेवन ट्वेल्थ की कोई बुक है, आप उसको हेल्थ के लिए परचेज कर सकते हैं। यहाँ मैंने पर्टिकुलरली आपको अभिनव चित्रा प्रकाशन से बता दिया है, आपको ये मिल जाती है तो आप ये परचेज़ कर लीजिए। अदरवाइज़ जो भी मिल जाए जिसमें आपको इसी तरीके से कंटेंट दिया हो तो आप बिल्कुल उसको परचेज़ कर लीजिए। इसके अलावा जो मैंने आपको एक एच जी जुपिटर सीरीज़ की बुक बताई हुई है, ये भी मैं आपको पिछले एक या दो वीडियोज़ में बता चुकी हूँ, आप इसको परचेज़ कर सकते हो। इसमें आ, कुछ कुछ पॉइंट्स काफ़ी अच्छे तरीके से दिए हुए हैं, जैसे कि आपके होम साइंस का अर्थ, उद्देश्य और अध्ययन क्षेत्र। इसमें आपके ये वाले जो पॉइंट्स हैं ना, वो किसी और बुक में मुझे इतने अच्छे देखने को नहीं मिले। जो होम साइंस का बैकग्राउंड है वो इसमें बहुत अच्छे तरीके से दिया हुआ है, घरेलू उपकरण बहुत अच्छे तरीके से दिए हुए हैं। और ये जो चीज़ें हैं ये थोड़ी सी कॉमन है, इनको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, बट स्टिल आप, क्योंकि ये मैंने पढ़ लिया है इसीलिए मुझे पता है कि ये ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, तो मुझे इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो आप अगर ये बुक परचेज़ करते हैं तो आप सभी कुछ पढ़ेंगे, सभी कुछ देखेंगे, क्योंकि इससे आपका भी बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। देखिए किसी पर भी डिपेंडेंट ना हो कि आप सिर्फ मेरे ऊपर डिपेंडेंट हो या फिर आप सिर्फ किसी और पर्टिकुलर चैनल या फिर किसी पर्टिकुलर कोचिंग पर डिपेंडेंट, ऐसा बिल्कुल ना हो। आप है ना सब जो मिले वो पढ़ते जाइए। ये डॉक्टर वृंदा सिंह की बुक है, परिवार एवं समुदाय विज्ञान, फैमिली एंड कम्युनिटी साइंसेज। इसमें आपको बहुत बहुत अच्छा कंटेंट पीजीटी के लिए मिल जाएगा। अभी मैंने जो ट्वेल्थ की बुक बताई है उसमें आपको टीजीटी की प्रिपरेशन हो जाएगी और पीजीटी में भी काफ़ी हेल्प करेगी। लेकिन अगर आपको पर्टिकुलरली करनी है पीजीटी की प्रिपरेशन हेल्थ वाले यूनिट के लिए, तो आप उसके लिए ये वाली बुक ज़रूर ख़रीद लीजिएगा। ये जो बुक है वो है पंचशील प्रकाशन, जयपुर से है ये, और इसका I think stamp मुझे अभी ये रिसेंटली परचेज़ की है मैंने। इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी। पंचशील प्रकाशन जयपुर की है, डॉक्टर श्रीमती वृंदा सिंह ने इस बुक को लिखा है। बहुत अच्छी बुक है। विषय सूची की तरफ देखें तो आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल जाएंगे। फिलहाल में हम इसी से आपको प्रिपरेशन करवा रहे हैं, जैसे सेल है, ब्लड है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, और आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम है, आपका सेंसरी ऑर्गन्स हैं, आपके एंडोक्राइन सिस्टम है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, कॉमन जो आपके ये गर्भावस्था से रिलेटेड चीज़ें हैं, आपके अबॉर्शन, मिसकैरेज, ये सारे ही जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। कम्युनिकेबल डिजीज़ेज़ हैं और फूड एंड न्यूट्रिशन का इंट्रोडक्शन आपको यहाँ मिल जाएगा। बेसिक बेसिक जो चीज़ें हैं वो सारी ही बहुत बढ़िया तरीके से इसमें क्लियरली दी हुई हैं और बहुत बहुत अच्छे तरीके से इसमें एक्सप्लेन किया हुआ है। मैं पर्सनली आपको सजेस्ट करूँगी कि ये वाली बुक तो आप ज़रूर ही ख़रीद लीजिए अगर आपको बुक ख़रीदनी है इससे रिलेटेड, तो बहुत अच्छी तरीके से हर चीज़ को एक्सप्लेन किया हुआ है।
और आप देखिए जैसे कि हम डाइजेशन पर हैं तो हम यहाँ तक पढ़ चुके हैं, इसके आगे का हम आपको नोट्स प्रोवाइड करेंगे अभी पीजीटी में। टीजीटी का तो हमारा सिलेबस कंप्लीट है। देखिए कितनी अच्छी तरीके से यकृत के कार्य बताए हुए हैं, तो इसी तरीके से इसमें सारी ही चीज़ों को एक्सप्लेन किया हुआ है। तो आप इस बुक को खरीद सकते हैं। तो यहाँ इस तरीके से आप देखेंगे कि आपका जो हेल्थ वाला पोर्शन है वो इन बुक्स में अच्छी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। बाकी तो हमारे पास में भी बाकी बुक्स हैं जो मैं आपको प्रीवियस वीडियोस में बता चुकी हूँ कि कौन-कौन सी बुक्स हम लोग यूज़ करते हैं, तो आप अगर उनको परचेज़ करना चाहते हैं तो वो कर लीजिए। अदरवाइज़ आपकी ये जो बुक्स हैं इनसे आपका जो हेल्थ वाला पोर्शन है वो काफ़ी अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। बाकी आप वीडियोज़ देखते रहिए, मेरे ही नहीं बाकी और भी जो जिसका भी आपको जहाँ से कंटेंट मिल रहा है वो प्रिपेयर करते जाइए। I hope इससे आपको थोड़ा सा हेल्प मिलेगी और इस वीडियो से आपको समझ आएगा कि आपको किस तरीके की बुक्स परचेज़ करनी है अपने लिए। तो वीडियो को यही एंड करते हैं। वीडियो में मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके के आपका इनमें बुक्स में कंटेंट है, क्या आपको परचेज़ करना है, किस तरीके से करना है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दें। Thank you for watching my video and have a good day. Bye bye.